नमस्कार, Lead India के इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो का टॉपिक है कि मैरिज रजिस्ट्रेशन में एक बहुत बड़ा फैसला है दिल्ली हाई कोर्ट की तरफ से, और जो लोग भी कोर्ट मैरिज करना चाहते हैं या मैरिज रजिस्ट्रेशन कराना चाहते हैं, विदेश में रहते हैं, देश में रहते हैं, उनके लिए ये फैसला बहुत ही महत्वपूर्ण साबित हुआ है। आप जानते हैं कि स्पेशल मैरिज एक्ट में अगर किसी को भी शादी करनी होती है तो स्पेशल मैरिज एक्ट में शादी के लिए जो जुरिस्डिक्शन होता है वो ये होता है कि आप जहां पे, यानी लड़का जिस जगह पे रहता हो वहां पे मैरिज का रजिस्ट्रेशन करा सकता है, वहां पे वो स्पेशल मैरिज एक्ट में शादी कर सकता है, या फिर लड़की जहां पे रहती हो वहां पे मैरिज रजिस्ट्रेशन एक्ट में शादी किया जा सकता है। एक बहुत बड़ी बात यह है कि मैरिज रजिस्ट्रेशन एक्ट में सिटीजन जैसा कोई शब्द इस्तेमाल नहीं किया गया है। इसी को दिल्ली हाई कोर्ट में चैलेंज किया गया था। हुआ ये था कि एक कपल जो महिला थी वो कनाडा की थी, भारतीय मूल की थी, लेकिन कनाडा की सिटीजनशिप ले रखी थी और वो हिंदू थी, और जबकि पुरुष जो था वो अमेरिका का था और क्रिश्चियन था, लेकिन दोनों दिल्ली में रह रहे थे और इनको शादी करनी थी। तो शादी करने के लिए इन्होंने जब एसडीएम ऑफिस में, दिल्ली के एसडीएम ऑफिस में इन्होंने आवेदन दिया, आवेदन देने के बाद से इनके आवेदन को रिजेक्ट कर दिया गया, ये कहते हुए कि दोनों में से कोई भी भारतीय नागरिक नहीं है, इस वजह से इनका आवेदन रिजेक्ट हो गया। जब इनका आवेदन रिजेक्ट हो गया उसके बाद से ये हाई कोर्ट गए, दिल्ली हाई कोर्ट गए, और वहां पे उन्होंने कहा कि चूंकि स्पेशल मैरिज एक्ट का जो सेक्शन ए, बी, सी और डी है ये नहीं बताता है कि स्पेशल मैरिज एक्ट में जो शादी होगी वो केवल इंडियन सिटीजन की होगी। स्पेशल मैरिज एक्ट में शादी इंडियन सिटीजन के अलावा किसी और की भी हो सकती है जो कि उस जुरिस्डिक्शन में रहते हो। तो चूंकि ये जो कपल थे वो दिल्ली में रह रहे थे और उस एसडीएम कोर्ट के जुरिस्डिक्शन में रह रहे थे, भले ही इंडियन सिटीजन नहीं थे, इसी प्रावधान का फायदा उठाते हुए ये इन्होंने दिल्ली हाई कोर्ट में अपील की थी। दिल्ली हाई कोर्ट से रिक्वेस्ट किया था कि उनको जो है इसमें रिलीफ दिया जाए। तो ऑनरेबल जस्टिस प्रतिभा एम सिंह की बेंच ने सुनवाई की और उन्होंने इस पे फैसला सुनाया और उन्होंने कहा कि चूंकि स्पेशल मैरिज एक्ट के सेक्शन 4 के ए, बी, सी और डी में किसी भी प्रकार से सिटीजन शब्द का पर चर्चा नहीं किया गया है, इसलिए ये कपल एलिजिबल हैं और वो अपने मैरिज को रजिस्टर्ड करा सकते हैं, वो अपने मैरिज को दिल्ली में स्पेशल मैरिज एक्ट के तहत कर सकते हैं। और ये फैसला जब आया उसके बाद से उन्होंने अपने मैरिज का रजिस्ट्रेशन करा लिया।
तो ये अपने आप में एक बहुत बड़ा फैसला है। कोर्ट मैरिज करना चाहते हैं, love marriage करना चाहते हैं, तो इस तरह के फैसले से आपको बहुत राहत मिलने वाली है। या ऐसे कपल जो विदेशी हैं और इंडिया में रहते हैं, वो अगर शादी करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। ये एक बहुत राहत देने वाली खबर है। अगर आपको कोर्ट मैरिज से संबंधित या मैरिज रिलेटेड किसी भी तरह के प्रॉब्लम से संबंधित आपको कोई बात करनी हो तो आप हमारे हेल्पलाइन नंबर 8800444555 पर सुबह 9 बजे से लेकर शाम को 8 बजे तक कॉल कर सकते हैं। 7 डेज कॉल कर सकते हैं और हमारी Website leadindia.law पर विजिट कर सकते हैं और वहां जाकर के इंस्टेंट लीगल हेल्प ले सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो जरूर इसको लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिएगा। Thank you so much for watching this video. Thank you.